मनुष्य का जीवन एक चक्र की तरह होता है इसी के इर्द गिर्द जिम्दगी घूमती हुई नजर आती है जीवन में इसी के चलते अच्छा और बुरा समय जरूर आता है बता दें आपको मनुष्य के जीवन में ग्रहों का भी विशेश मैत होता है ग्रहों से निकलने वाली उर्जा हमारे जीवन को हर पल प्रभावित करती है सुख दुख इसी का एक हिस्सा होते हैं जब भी कोई ग्रह अपनी राश्य पर वरतन करता है तो उसका सभी राश्य पर अच्छा और बुरा प्रभाव जरूर परता है बता दें आपको प्रतिक मन प्रत ग्रच्य खुश्य पैसात दौलत। इस्जड और शहुरत कंभाने की होड में लगा रहता है इस दुनिया में हर कोई कुछ अलग करके अपना नाम कंभाने की कोशिश करता हैholder किसी की चाहत अपने हिसाद से जीवन जीने की हूती है साथ ही वो अपना नाम अपने मात मेहनत करते हैं लेकिन हमारी वो मेहनत भी आसा फल हो जाती है हम चाहते हुए भी मन चाहा फल नहीं पापाते हैं लेकिन अपकी बार 151 साल बार वेहद ही शुभ संयूग बना है जिसमें माता लक्षमि इंचार राशी के लोगों का उद्धार करने वाली हैं इनकी जिंदगी म हुई दिख रही है लाब ही लाब होगा अब इनका जीवन भी फूलों की खाती खिलने लगेगा यानि जिसे फूल खिलते हैं इस तरीके से इनकी जिंदगी में बहुत ज़्यादा खुश्वो और पैसा आता हुआ नजर आएगा वहीं जीवन में ये लोग कई बड़े ओड़े जानते ही आखिर कौनसी हैं वह चार राश यांव राशी है वरेष धनू मकर और कन्याराशी के लिए नेट्स्ट्न नाइन वक्तिसागर से आकाश की रिपॉर्ट नेक्स्ट नाइन से आकाश की रिपॉर्ट